अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Rayan Malik and I am here to teach you science class 8th। आज हम स्टडी करेंगे Chapter no. 7 का टॉपिक Resistance, कि Resistance क्या है और हम इसको किस तरह से मेजर करते हैं। तो आइए चलते हैं बोर्ड की तरफ। Chapter no. 7 Electricity and Energy, उसका टॉपिक हम स्टडी कर रहे हैं आज, that is Resistance. Resistance क्या होती है? उर्दू में इसको हम कहते हैं रुकावट और इंग्लिश में आप इसको कह सकते हैं हिंड्रेंस। ओके, सो Resistance क्या है? ये हिंड्रेंस है फ्लो ऑफ करंट के लिए, करंट के बहाव के लिए ये एक रुकावट है, इस चीज को हम कहते हैं Resistance. Okay, so first of all हम इसकी डेफिनेशन स्टडी करते हैं। The property of a substance which offers opposition for the flow of current is called resistance. तो Resistance जो है वो किसी चीज का नाम नहीं है। Resistance क्या है? ये एक प्रॉपर्टी है किसी भी सब्सटेंस की जो कि करंट के फ्लो को अपोज करती है, उसको रोकती है, उसके लिए वो हिंड्रेंस क्रिएट करती है। That is called resistance. वो जो प्रॉपर्टी जो करंट को अपोज कर रही है, उसको बहने में रुकावट पैदा कर रही है, उस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं Resistance. तो Resistance जो है बेसिकली किसी चीज का नाम नहीं है। अब यहाँ पर आपको एक पिक्चर आप देख सकते हैं, हमने यहाँ पर Resistance एक ड्रॉ की है। ये नॉर्मली हम इलेक्ट्रिकल सर्किट्स में इस्तेमाल करते हैं ताकि हम करंट के फ्लो को कंट्रोल कर सकें। अगर हमारा करंट का फ्लो जो है वो कहीं ज़्यादा है तो वहाँ पर आप Resistance इस तरह की इस्तेमाल करके आप करंट के फ्लो को कंट्रोल कर सकते हैं। क्लियर? अब अगर हम डिस्कस करें सबसे पहले कि एक कंडक्टर और इंसुलेटर में फर्क क्या होता है। Conductor, the material which allows current to pass through it, example metal. तो कंडक्टर वो मटेरियल होता है जो कि करंट को अपने अंदर से पास होने देता है, जैसा कि मेटल, लोहा, लोहे में से करंट इजीली पास हो जाता है। सिमिलरली अगर हम इंसुलेटर को डिस्कस करें, the material which does not allow current to pass through it, वो मटेरियल जो करंट को अलाउ नहीं करता कि वो उसमें से पास हो जाए, that is called insulator. Example plastic. कोई प्लास्टिक की चीज है, अगर हम उसमें से करंट पास करना चाहें तो उसमें से करंट पास आउट नहीं हो सकता। ऐसा क्यों होता है? Just because of resistance.
इंसुलेटर में जो Resistance होती है वो बहुत हाई होती है, वो इतनी ज्यादा होती है कि वो करंट को अपने अंदर से पास नहीं होने देता। सिमिलरली अगर हम कंडक्टर की बात करें तो कंडक्टर में Resistance जो है वो कदरे कम होती है और वो करंट को अपने अंदर से पास करने देता है। ऑल्दो Resistance यहां पर भी मौजूद है लेकिन वो कंपैरेटिवली इंसुलेटर वो थोड़ी कम होती है तो करंट कंडक्टर में से इजीली पास आउट हो जाता है। अब हम कंडक्टर को फर्दर अगर डिस्कस करें तो कुछ कंडक्टर्स ऐसे होते हैं जो बहुत अच्छे होते हैं और कुछ कंडक्टर्स ऐसे होते हैं जो बहुत बुरे होते हैं। मींस कि करंट तो दोनों में से ही पास हो जाता है लेकिन गुड कंडक्टर्स में से करंट इजीली पास हो जाता है और बैड कंडक्टर्स में से करंट जो है वो थोड़ा मुश्किल से पास होता है। क्लियर? इसको हम फर्दर स्टडी करते हैं। Like resistance of a wire depends on, हम नॉर्मली जब भी Resistance की बात करते हैं तो हम एक वायर की बात करते हैं कि Resistance जो है वो एक वायर में होगी, क्योंकि आपने करंट वायर में से पास करना है तो नॉर्मली हम वायर की बात करते हैं। अब वायर की Resistance किस पर डिपेंड कर रही है? So there are two things, that is thickness of a wire and material of a wire. अब थिकनेस की अगर हम बात करें तो वायर जो है वो आपने बहुत सी देखी होंगी जो थिन भी होती हैं और थिक भी होती हैं। अब जो थिन वायर होती है उसमें ज्यादा Resistance होती है as compare to thick wire. So we can write thin wire has more resistance than thick wire. Okay, अब सिमिलरली अगर हम बात करें मटेरियल ऑफ अ वायर की, जैसा कि मैंने लास्ट बोर्ड पर आपसे डिस्कस किया कि कंडक्टर्स जो हैं वो गुड कंडक्टर्स भी होते हैं और बैड कंडक्टर्स भी होते हैं। तो अब यहां पर चीज मैटर करती है उसका मटेरियल, कि वो किस मटेरियल से मिलकर बना है। कुछ मटेरियल ऐसे होते हैं कि जो बहुत इजीली अपने अंदर से करंट को पास होने देते हैं और कुछ मटेरियल्स ऐसे होते हैं जो करंट को बहुत मुश्किल से पास करवाते हैं। अब जो मुश्किल से पास करवाते हैं that's mean कि उनमें Resistance बहुत ज्यादा है, उनमें रुकावट बहुत ज्यादा है। और जो गुड कंडक्टर्स हैं क्योंकि वो करंट को इजीली पास आउट करवा देते हैं, that's mean कि उनमें Resistance बहुत कम है। अब अगर हम डिस्कस करें यहां पर तो नाइक्रोम वायर जो है, nichrome wire has more resistance than copper wire. Okay, आपने सुना होगा हम नॉर्मली जो इलेक्ट्रिक केबल्स जो हम अपने घरों में इस्तेमाल करते हैं तो उसके अंदर एक कॉपर वायर होती है। अब कॉपर वायर हम वहां पर क्यों यूज कर रहे हैं? क्योंकि कॉपर वायर की Resistance जो है वो बहुत कम होती है, उसमें करंट जो है वो इजीली पास आउट हो जाता है। That's why हम अपनी वायर जो है वो कॉपर वायर की इस्तेमाल करते हैं। क्लियर? और अगर हम यहाँ पे नाइक्रोम वायर की बात करें तो नाइक्रोम वायर की Resistance ज्यादा होती है। और इसके अलावा यहाँ पर बुक में आपके साइड पर एक did you know का एक बॉक्स बना हुआ है जहां पर लिखा है कि nichrome wire is an alloy of nickel and chromium. Okay, तो नाइक्रोम जो है वो निकल और क्रोमियम के अलॉय से मिलकर बना होता है। ओके, अब हम नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करें, that is heating effect. Heating effect क्या है? अब इसको अगर हम Resistance को पहले जरा डिस्कस करते हैं कि Resistance जो है वो बेसिकली एक मटेरियल में किस तरह से क्रिएट होती है। Let's suppose आप एनालिसिस करें, एक वायर है, अब ये वायर किस चीज से मिलकर बनी है? एटम से मिलकर बनी है। अब जब करंट इसके अंदर फ्लो कर रहा होता है तो कुछ एटम्स जो हैं वो इसके रास्ते में आ जाते हैं और वो इसके लिए रुकावट बन जाते हैं। अब वो जो प्रॉपर्टी है उस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं Resistance. अब चूंकि करंट ने तो फ्लो करना है तो करंट क्या करेगा? करंट एक्स्ट्रा फोर्स लगाएगा और वो उस रुकावट को तोड़ते हुए वो वहां से पास आउट कर जाएगा। अब जब करंट किसी चीज को अपोज करते हुए वहां से पास आउट हो रहा है, that's mean वहां पर हीट एनर्जी भी प्रोड्यूस होगी। और सिमिलरली अगर आपने कभी एनालिसिस किया हो तो आपकी वायर जो है वो अक्सर गर्म हो जाती हैं। किसी भी चीज की वायर जो है वो बहुत ज्यादा गर्म हो जाती है क्योंकि उसमें से हाई करंट फ्लो कर रहा होता है। उस हाई करंट की वजह से उसके सराउंडिंग में एक हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस हो जाता है और वो हीटिंग इफेक्ट जो है वो बहुत डेंजरस भी होता है, वो अक्सर इवन के वायर्स को मेल्ट भी कर देता है। लेकिन हम बहुत सी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस ऐसी भी हैं जहां पर आप इसी हीटिंग इफेक्ट को यूज कर रहे हैं अपने डिफरेंट पर्पसेस के लिए। लाइक फॉर एग्जांपल, हम इस हीटिंग इफेक्ट को हम कहां का यूज कर रहे हैं? इलेक्ट्रिक फायर्स में यूज कर रहे हैं, हम टोस्टर्स में यूज कर रहे हैं और आयरन में यूज कर रहे हैं, इस्त्री जो कि आपके घरों में मौजूद होती है, and similarly filament of light bulb में यूज कर रहे हैं। अब उनमें क्या होता है, लाइक इस्त्री को हमने गर्म करना है तो हम उस इस्त्री के अंदर एक ऐसा मटेरियल लगा देंगे जिसकी Resistance बहुत ज्यादा है।
अब जब करंट उसमें पास होगा तो उस Resistance की वजह से वहां पर हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस होगा और वो हीटिंग इफेक्ट जो है वो आयरन को गर्म कर देगी। इस तरह से आपकी इस्त्री जब गर्म हो जाती है तो आप अपने कपड़े जो हैं वो इजीली प्रेस कर सकते हैं। क्लियर? तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थी जिनमें हम उस हीटिंग इफेक्ट को यूटिलाइज कर रहे हैं। ओके, अब अगर हम मेजरिंग Resistance की बात करें कि Resistance जो है उसको हम किस तरह से मेजर कर सकते हैं, although it is a property, ये एक प्रॉपर्टी है लेकिन हम इसको मेजर कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम डिस्कस करें ओहम्स लॉ को, ओहम्स लॉ जो कि आप फ्यूचर में नाइन्थ Class में पढ़ेंगे, यहाँ आपकी बुक में उसका फॉर्मूला मेंशन है, that is resistance is equals to voltage over current. अगर उस वायर में जिसमें करंट पास हो रहा है, अगर आपको उस करंट की वैल्यू पता है और उस वोल्टेज की वैल्यू पता है जो उस वायर में से पास आउट हो रहे हैं, तो उनकी वैल्यूज हम यहाँ पुट करेंगे और हम इजीली Resistance फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर हम बात करें कि Resistance का यूनिट क्या है, so the resistance of wire is measured in ohm, उसको हम ओहम में मेजर करते हैं और ओहम का सिंबल ये है और ये एक ग्रीक लेटर है और इस ग्रीक लेटर को कहते हैं ओमेगा। ओके, इस ग्रीक लेटर को हम क्या कहते हैं? Omega. Fine. Similarly resistance measure करने के लिए अब बहुत से मीटर्स भी मौजूद हैं, लाइक ओहम मीटर। ओहम मीटर से भी आप Resistance मेजर कर सकते हैं। अब फर्दर अगर हम ओहम की डेफिनेशन डिस्कस करें कि when 1 volt is applied to the ends of a conductor and 1 ampere current flows through it, then its resistance will be 1 ohm. तो अगर हम किसी भी कंडक्टर में 1 वोल्ट अप्लाई करें और उसमें 1 एम्पेयर करंट फ्लो कर जाए, दैट्स मीन कि उसकी Resistance कितनी है, 1 ओहम है। क्लियर? अब आपकी बुक में एक टेस्ट योरसेल्फ का बॉक्स दिया गया है, हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Like question number 1, what is resistance? So मैंने फर्स्ट बोर्ड पर इसका आंसर किया कि Resistance क्या है, ये ऑपोजिशन है जो करंट के फ्लो को अपोज कर रही होती है, उसके रास्ते में हिंड्रेंस क्रिएट कर रही होती है। तो इसका आंसर आप फर्स्ट बोर्ड से देख सकते हैं। Second question, what effect does thickness, metal type have on resistance of wire? तो ये भी हम थॉरली डिस्कस कर चुके हैं कि थिकनेस जो है वो भी अफेक्ट करती है Resistance पर। जैसे जैसे आपकी वायर थिन होगी उसकी Resistance उतनी ज्यादा होगी और जितनी वायर थिक होगी उसकी Resistance उतनी कम होगी। सिमिलरली अगर हम बी बात करें, बी, अ, पार्ट की, that is metal type have on resistance of wire, और मेटल टाइप भी मैटर करती है कि आपकी मेटल जो है वो कौन सी, अ, टाइप का है। अगर आपका कॉपर वायर हम यूज कर रहे हैं तो कॉपर वायर में Resistance कम होती है as compare to nichrome wire. अब हम थर्ड क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, that is when a current is set up correctly it is found that a voltage of 3 volt gives a current of 0.5 ampere. What voltage be needed to give a current of 1 ampere?
So, इस क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि when a current is set up correctly, जब आप एक करंट सेटअप कर लेते हैं एंड इट इज फाउंड कि आपने वोल्टेज उसमें अप्लाई किए 3 वोल्ट जो कि आपको करंट दे रहा है 0.5 एम्पेयर। अब आप ये चाहते हैं कि आपका करंट जो है वो 1 एम्पेयर हो जाए, तो उस 1 एम्पेयर के लिए आपको कितने वोल्टेज प्रोवाइड करने पड़ेंगे। अब फर्स्ट ऑफ ऑल हमें उस मटेरियल की जिसमें हम करंट पास कर रहे हैं हमें उसकी Resistance मालूम होनी चाहिए। अगर हमें उसकी Resistance पता है तो हम ये बता सकते हैं कि आप कितने वोल्टेज अप्लाई करेंगे तो हम 1 एम्पेयर करंट फ्लो करवा सकते हैं। अब फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करेंगे, हम जो 3 वोल्ट अप्लाई कर रहे हैं और हमें करंट आ रहा है 0.5 एम्पेयर, इन वैल्यूज से हम उसकी पहले Resistance फाइंड आउट करेंगे, देन हम बता सकते हैं कि आप कितने वोल्टेज प्रोवाइड करेंगे। ओके, सो इस केस में आपको सबसे पहले वोल्टेज दिए गए हैं, दैट इज 3 वोल्ट, आपको करंट दिया गया है 0.5 एम्पेयर। सबसे पहले हम क्या करते हैं कि हम Resistance फाइंड आउट कर लेते हैं। हमने अभी फॉर्मूला पढ़ा Resistance का, that is resistance is equals to voltage over current. So this is the solution. अब आप वैल्यूज पुट करें इसमें, voltage that is 3 and current that is 0.5। अब इसको अगर हम फर्दर डिवाइड करेंगे तो आपके पास Resistance आ जाएगी 6 ओहम। क्लियर? अब हमें ये मालूम हो गया है कि हम जिस मटेरियल में करंट पास कर रहे हैं उसकी Resistance कितनी है, 6 ओहम है। अब हम इजीली इसके वोल्टेज फाइंड आउट कर सकते हैं। अब अगर आप इसी फॉर्मूले को जरा नोटिस करें कि हमने वोल्टेज फाइंड करने हैं, करंट यहां पर डिवाइड हो रहा है, तो हम करंट को यहां जाकर मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो ये फॉर्मूला बन जाएगा V is equals to I R। और इस केस में हमारे पास Resistance की वैल्यू जो कि हम फाइंड कर चुके हैं दैट इज 6 ओहम। सिमिलरली हमें करंट कितना हमें प्रोवाइड करना है, 1 एम्पेयर का। अब हम फाइंड करना चाह रहे हैं कि हमें कितने वोल्टेज रिक्वायर्ड होंगे 1 एम्पेयर करंट प्रोवाइड करने के लिए, तो हम इस फॉर्मूले से फाइंड आउट कर सकते हैं। Now V is equals to I 1 ampere and R resistance that is 6 ohm, तो 6 वन जा 6 हो जाएगा। So 6 volt is required to give a current of 1 ampere. Okay, I hope आपको ये क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज।